असलाम अलेकुम मैं मुम्जा वसीम पेसेक्स इनलिस से हैं अगर आज मार्केट के होल से बात करते है तो आज के मार्केट चार पॉंट नेगिटिव बंद रही इंडेक्स के करीब बंद रहा वॉल्यूम को देखा जाए तो एक यासी मिलिन का काम वा जिसकी वैल्यू तक्रिबान 11.9 बिलियन बनती है तो प्रिवियस जैसे तो अल्दो कम है लेकिन स्टिल काफी हैं वॉल्यूम हमें मार्केट के अंदर बगते वे नजार आ रहा है यह अगर आप आ लगा है 44, 41 का और फेक लो लगा है 43, 464 का एक बात बार बार मैं आप लोग को बताया जा रहा हूं कि मार्केट का इस वक्त ट्रेंड वो फॉसिटिव है इसलिए यहां पर शॉर्ट करना नहीं बनता है यह मैं दो तीन दिन से आप लोग बता रहा हूं कि शॉर्ट इस वक् लेनी चाहिए और फिर कल हमने जो पहला गालेबन रिजिस्टिस लेवल ता पर बताया था इसको मार्केट बेक करती है तो इंट्राइड में रही बना सकती है और पर हमने दूसरे लेवल भी अचीव होते हूं देखें अगर अब हम सूर्ट आल देखते हैं उन्चला की टे पर अबनी थाल एन आर एक्टी आरल एसंगी यूपी आल एक्टी यूपी एक्टी शाथ हो जाते हैं जाए टेक्नालोजी सेक्टर केंदा अची परफॉर्मस देखने को में जहां पर सिमेंट सेक्टर केंदर कुछ हमने प्रॉफिट टेकिंग भी आते वह देखिए साथ में जो कमर्शल बैंक का स्ट्रेक्टर का वह अच्छा परफॉर्म करता है नजर आ रहा था अगर हम आज बात करते हैं आज के टॉप एक्टिव स्टॉक्स के वाले से तो आज दिन जो टॉप एक्टिव रहा वो पी आरेल का स्टॉक रहा कल भी यही ता आज भी यही देखने को मिलें और यह उन प्रक्रिमन 49 पैसे पॉजिटिव बन रहा इसके बाद जो है पिर हपको के लेक्ट्रिक थैसें जीपी अच्छा हाई से इसके अंदर भी प्रॉफिट टेकिंग देखने को मिली युनिटी के अंदर आज खुला अब फाइनली इसके अंदर अब बात करते हैं तो आज इंटर बैंक पे डॉलर के अधाफा हुआ तक्किलिबन आप कहले हैं एक रुपे जो आज डॉलर की जाए जब वर्ल मार्केट में सबसे पहले हम देखते हैं तो इसके रहा है अरूंड तो इसके पास है तो नेगेटिव बंद रही है और आप देखते हैं यॉर्पेन मार्केट को यॉर्पेन मार्केट के अंदर आज हमने काफी नेगेटिव एक्टिविटीज फ्रूआउट देख रहा हैं अगर आज हम इंडेक्स की क्लोजिंग या आज की केंडल को देखते हैं तो आज की केंडल एक डॉजी केंडल बनी काफियर ग्रेवस्टों डॉजी ये रिप्रेजेंट करता हैं अच्छा आज के सेशन का जो एक बात थी वो यह थी कि आपको को एक सपोर्ट बताया गया था 43,400 अच्छा मार्केट ने उसको ब्रेक ही है सबसे पहरा ये एक पॉजिटिव पॉंट आता है अच्छा अब आप ये देखेंगे 2 दिन से हैं कल का दिन और आज का दिन मार्केट खुल तो पॉजिटिव रही है पॉजिटिव परफोंब कर अदे पर ऐएक मार्केट के प्रेशर आ रहा है अप यह हाई से देख रहे है विच्स यह शौक यह प्रोफिट टिकिंग का यह अपने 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 कुछ लोग के तब profit ticking भी कर रहे हैं कुछ लोग अफना short cover कर रहे हैं ठीक है ना इस वच्छे से market volatile भी perform कर रहे है इस वच्छ जो support level market वाद immediately है वो 43,400 का ही रहे 43,420 का अगर market इसको break करती है तो यह market के लिए पहला negative sign होगा यह market के लिए पहला initially negative sign होगा और अलना ना कर इसके नीचे closing आजाती ही कल के दिन तो फेर यह काकी अद्धा कि confirmation की तरफ बदल सकता है ठीक है तो बैरा कल के दिन का पहला support level जो मौझूद है पुद तिराली सदा 400 का level 43,400 अगर market इसको break करती है तो अगला next जो आप लोको का support level आएगा को 43,250,270 का level होगा ठीक है मैं अधा लगा देता 43,250 का level होगा जो के तक्रीबन आपके लीचे 1500 points नीचे बनता है मैं यह लगा देता हूँ 250 इसको भी अगर market break करती है तो अगला level आएगा को 43,075 का उसके बाद 42,900 और final जो big support level है 42,750 का level तो यह levels कब आजचकते हैं जब एक level तूटेगा तो 43,400 का major level है अगर market इसको sustain कर लेती इसको break नहीं करती तो ठीक है market आपको intraday में chances देगी लिकिन अगर इसको break करती है market तो मैंने पहले जैसे भी का कि यह पहला negative sign होगा market के resistance level अभी भी हमारा वही रहेगा 43,700 का जो मैंने आपको कल दिया था आप देखें इसके उपर market है कैसी रहेगी यह resistance level हमारे लिए कल के दन के ले रहेगा ठीक है इसको market break करती है तो अगला level 43,900 जो आपको बताया गया था कल भी जो target बनेगा और इसके बाद जो final level होगा तो अगा 44,000 50 का level से लेका 44,000 बनेगा तो इन levels को market respect देरी price action और फिबो नाची वाई यह निकालेगा है इन levels के साथ इसके काम करना चाहिए इंट्राडे में बहुत अच्छे chances मिल रहे है ठीक है तो मैं इसके इंट्राडे के position को ज्यादा आप कह लीजे importance दूँगा इसके इंट्राडे में डिफरेक्टी चांस लेना चाहिए market के अंदर और इसके मैंने पहले भी जिखर किया कि market इसको के consolidation है market को कोई direction नहीं पकर प करना पड़ेगा और अगर market को को अगर correction लेनी है तो 3400 को ब्रेक करना पड़ेगा ठीक है तो levels के साथ हमें इसको काम करना चाहिए जैसे मैं पहले भी का कि जो stocks profit में इनको stop loss को trail करते करते ही चलना चाहिए stop loss को trail करेंगे तो ही काम्याब हो पाएंगे Shorts को मैं breakout से पहले तो बिल्कुल भी तर्ची नहीं रहता ठीक है और Shorts हो लोग ही सिर्फ कर सकते हैं इस वक जो काफी experience लोग है जो experience नहीं है तो उनके लिए बहतर है कि वो short ना करें कि इसको market trend positive हो ठीक है बहाँ सागत आप लोगो शॉर्ट कर लेंगे बहाँ सागत आप अ पूरी market नीचा है मैं काट हूँ मैं थोड़ी नीचा है को मैं काट हूँ और at the end नहीं काट पाई है ठीक है ना तो बहतर है कोई मंदा short करता है तो experience की हो और experience नहीं है तो stop loss के साथ उसको काम करना चाहिए ठीक है ना और वो भी सिर्फ breakout पर ही होगा शॉर्ट है से नहीं कि आपने directly short कर दिया बैतरे levels को देख कर काया जाए अब हम कुछ analysis पर आ जाता है ठीक है कुछ queries जो लोग जिनके पास stock है उनके सवालात है पहला जो सोग मां पास मौजूद है तो है TPL property आज इसकी closing आई 13 रुपे 39 पैसे पर देखे अगर हम इसके थोड़ा wave को समझे तो आप लोगो को याद होगा कि मैंने इसकी analysis पहले भी शेयर इसका तक्रीबन वही situation है इसके resistance है वो 13 रुपे 62 पैसे मैं वीक्री टैंसें पर बात कर रहा है पहले भी आपने देखा कि यह weekly जो closing हो 13 रुपे 62 पैसे पर देने में नाकाम है फिर यह X हो गया और 11 रुपे 40 पैस अब once again जो है यह अपने resistance लेवल के पास हवार करतावा नजर आए रहा है जो कि इसमें 15-13 रुपे 62 पैसे है अगर वीक्ली उसके कभी भी मतलब इसके ओपर closing देने में कामयाब हो जाता है तो no doubt यह हमें एक recovery बनातावा नजर आएगा तो इसमें जो high लगा है ना 20 रुपे पैसे का और फिस जो इसके जो लगा है 11 रुपे 40 पैसे जो कि roughly roughly आपकी गिरावाट 9 रुपे की बन जाती सारे 8-9 रुपे के तो उसके एक recovery बनाएगा जिसके अंदर यह को 15 रुपे 16 रुपे और 17 रुपे के भी target रिखा सकता है तो बैतर है इसका breakout के अंदर वेट के आज चुका है गिप्स पे बहुत ही अच्छा आइडिया है फिसके 50 रुपे बाइबक भी होने वाले है कालिबन आउगस्ट पे बाइबक कर रही है company for cancellation है अगर आप कुछ पांच अदा अदा शेर लेते हैं तो जो percentage आपकी बनेगी न वो increase हो जाएगी जो company buyback कर रहे है ना shares 50 र तो यहां पर अगला याद होगा आप लोगों को मैंने जो है unity का भी इसी तरीकी समझाया था चार्ट अगर मैं unity पर आजाओ तो unity का अगर आप लोगों को याद होगा गालेबन इस rate पे यह जब इसने high लगाया था 15 और 85 पैसे इस rate पे मैंने का था इसके अंदर short dip आ सकती ह आप इसको dip पे buy करना चाहिए क्योंकि यह ready अपनी rally के लिए यह ready अपनी rally के लिए जो कि 17 और 18 रुपे के बनेगी target यह गालेबन मैंने अपनी उस वीडियो में का था शायद उस वीडियो का कमने ली होगा unity analysis गालेबन आप जाके देख सकते हैं उससे तो मैंने इसको काफी रीटेल में discuss किया था कि इसका trend अभी uptrend में बदल चुका है यह एक recovery ले सकते है जो इसने खाये लगाए 255 पैसे से जो इसने एक low लगाए था 12 रुपे का आप लोग बता है था कि इसके against गिरावट की है इसके against गिरावट की है इसके against एक recovery लेता हूँ आप लोगों को पहला target 16 रुपे 41 पैसे है तीस्वा target 17 रुपे 88 पैसे है गालेबन यह उसी वीडियो से लिएगा इलफाद है आप चेक कर सकेंगे तो आप देखे तो इसने भी बहुत जबर्दस रही है तो बहराल अभी इसका डेली टैंपे पे आपको इसके अभी सुर्टा आज प्रिवेश है से उपड़ बनाया है यह इंडिकेशन है अप्ट्रेंड की अभी इसकी सुर्टा आल देखें तो इसने एक जबर्दस रही कर दी है ठीक है ना अगर आप इसके रेसेंट लोग से देखेंगे तो वह 14 रुपे 46 पैसे का इसने लो लगाया ता और इसके आज इसने खाय लगाया ठीक हाड़ा रुपे 82 पैसे का तो इक जबर्दस यह रही बन जाती है जिसकी वजह से इसके अंदर हम शॉर्ट डेप यह शॉर्ट एजस्मेंट जो है वह आतावद देख सकते हैं अगर यह एक ब्रेक आउट देगा 17 रुपे 55 पैसे का अगर यह लेव पैसे को ब्रेक करता है तो तो इसको डिप पे डेफिनिटली अगर यह अगर यह कंसॉलिडेट और ब्रेक आउट आए तो इसको डिप पे हिंचना चाहिए युनिटी को मकसद यह कहने का कि इस वह अप्ट्रेंड के अंदर मौचिंट है तो यह तो बहला हो के युनिटी अनलेसिस की काफी लोग पास युनिटी परावा तो इसकी भी मैं एक अनलेसिस कर दी अगला आइटम आजाता है पैंथर टायज लिमिटेड इसके हावाले से हारिस मुश् इसके हाली अपनी टेक्निकल्स को फॉलो करता हुआ यह आइटम चनले आज देखे तो आज यह अपर केंपे बन वाग ठीक है और आप देखेंगे तो इसने काफी अर्से कांसौलीडेट किया ठीक है ना किस रेवल इसके दल्यानी कांसौलीडेट होता हो नाज आज इसने इस लेवल का ब्रेक आउट किया तो अभी इसकी सुट्यावाइट को देखता है ना इसने एक बैसिकली हाई लगाया था तकरीबान पांक सक्तमबर दौदार वाईच को 36 रुपे 35 पैस हो उसकी अगेंस के गिरावाट आई और इसने एक लो लगाया 15 रुपे 5 पैसे अभी इसको देखाज़ाना उसी गिरावाट ना उसी के पहरी लिए अभी इसका इमचियर्ट लेवल आ रहे है वह तीस रुप AMY का रहे है त्यहीं सुने और ऐसका थैप अगर इसको ब्रेक और इसके उपर क्लोजिंग दे देता है तो मजीड पर यह आगे आ सकता है रहनी में जिसके नहीं 25 सुपे से 26 सुपे का इमेजिट टागेट और यह अठाई सुपे तक को भी चेज कर साकता है अभी तो इसकी सिच्वेशन है वह यह है कि अभी अपनी अफ्रेंट के अंदर यह इसने एक फ्लैट करेक्शन की यहां पर ठीक है तो इसका इमेजिट लेवल है वह 23 सुपे 20 पैसे का है अगर इसकी उपर क्लोजिंग देता है तो मजीड यपट जा सकता है जहां पिर यह 25 सुपे को टागेट कर सकता है उस बाद 28 सुपे तक को भी यह टागेट करतावा नजर आ सकता है ठीक है तो यहार इस मुष्टपास आपने पूछा था सवाल उसके वादा से मैंने आपको बता दिया तो आज यह तीन स्क्रिप्स से इंशाल आप लोग और कॉमेंट कीजिए तो मैं और स्क्रिप्स को एनलाइज करके मेरी कोशिश होगी कि उनको एनलाइज करके आप आपके सामने लाओ ठीक है तो ओवराल मार्केट आपको काफी हथ तक इसके हवाल से बता दिया लेवल के साथ काम करना चाहिए इंट्राडे इस बदब शॉर्टरम को मार्केट इसको बहुत अच्छा होना चाह रही है तो इंट्राडे या पर बीटी एसकी ट्रीट के आपके जो है काफी रिस्की है बैतर है मार्केट को एक अच्छे एक बॉटम पर अज़े उधर स्विंट्रीट भी जाए तो एक मार्केट आपको अच्छा मुलापत दिखाएगी वरना हमें बैतर है समनों को एक बेसिकली आपके लिए हम शॉर्ट टम में मार्केट को ठाक